Hello friends, welcome back to our YouTube channel Aurora Builders and Constructions एक बार फिर से आप सबका स्वागत है हमारे चानल पर जो आज की प्रॉपर्टी रहेगी वो हमारी 2BHK रहने वाली है इसमें हमारे 3 यूनिट्स रहने वाले हैं 2BHK के दो आप्शिन रहेंगे और एक आप्शिन रहेगा हमारा 3BHK का 2BHK हमारा साध गज होने वाला है lift with parking के साथ अगर हम बात करें इसकी location की तो इसकी location रहने वाली है ओम बिहार और यहाँ से जो इसका nearest neutral station रहने वाला है कर दो कर दो तो यह होने बार है हमारा 2BH के 60 गज का फ्लाट बहुत ही शानदार आप इसमें जितनी भी चीज़े देखोगे सारी ब्रांडड फिटिंग देखोगे वो तो आप हमारे हर फ्लाट में ही देखते हो जितने भी फिटिंग बगए रहती है वो सारी ब्रांडड रहती है सबसे पहले मैं आपको एक बार नक्षा समझा देती हूँ यह रहने वाला हमारा लिविंग एरिया उसे के साथ हमारी ओपन में मॉडलर किचन रहने वाली है कॉमिन वाश्रूम रहेगा दो हमारे इसमें बेडरूम रहने वाले है जो एक बेडरूम हमारा वाश्रूम से अटाच रहेगा और एक बेडरूम हमारा वाश्रूम और बालकनी से अटाच रहने वाला है इसके फ्रंट साइट की हमारी 20 फूट की रोड रहेगी और back side की हमारी 10 foot की रहने वाली है 3 units रहेंगे इसके अंदर 2 unit रहेंगे 2 BHK के और 1 unit रहने वाला हमारा 3 BHK गा सबसे वहले एक बार मैं आपको समझा देती हूँ L corner के sofa के बाद भी आप देख सकते हैं इसमें कितना जादा space है साट गज के हिसाब से easily इसमें इतना अच्छा space है कि आप जब live विजट करोगे तो आप खुद देखोगे कि फ्लाट बहुत ही जादा spacious होने वाला है इसका interior बहुत ही elegant तरीके से design है front side पे LED पैनल रहेगा combination आप देख सकते हैं कितना शांदार होने वाला है एक बार हम नज़र मारते हमारे shandler पे बहुत ही शांदार हमारा three shade में shandler रहने वाला है wall पे कोई wallpaper ना करके wooden में proper तरीके से wall design की गई है black mirrors के साथ open में हमारी modeler kitchen रहेगी जो की हमारी dual में रहने वाली है इस side separately हमारा fridge का provision रहने वाला है इस side आप देख सकते हैं जितने भी fitting है सारी jaguar fitting है two years warranty के साथ proper arrow का provision आपको इस side दिया गया है tap fitting के साथ और जितने भी हमारी drawers हैं सारे hydraulic रहने वाले हैं mat में है proper बहुत ही शांदार रहेंगे space के अगर हम बात करें तो बहुत ही spacious होने वाली हमारी एक kitchen हम अपना material कुछ crockery होती है या कुछ चीज़े नहीं होती जो हम बहुत rare use करते हैं वो उपर हम properly तरीके से store कर सकते हैं इस side रहेगा हमारा common washroom जो कि हमारा living area से attached रहेगा इसमें भी proper सारी jaguar fitting है two years warranty के साथ जितने भी fitted चीज़े हैं वो सारी आपको करवा के दी गई है wall hanging हमारी seat रहेगी इस side हमारा sink रहेगा proper mirror up to roof हमारी tiles रहने वाली है इस side हमारा geezer का provision रहेगा इस side हमारा exhaust fan प्रॉपर तरीके से आपको fitted करा के दिया गया तो यह तो था हमारा common washroom अब मैं आपको ले चलती हो हमारे first bedroom की और जो की हमारा master bedroom रहने वाला है balcony से attach रहेगा सबसे पहले हम space देखे कितना ज़्यादा अच्छा space है हमारे bedroom में proper king size के bed के बाद भी इसमें easily इतना material लगाने के बाद भी बहुत ज़्यादा space है इस side हम extra एक wardrobe अगर रखना चाहें तो हम easily इसमें रख सकते हैं front side पे हमारा LED पैनल रहेगा उसी के साथ-साथ हम अपने कुछ showpices बगएरा easily इसमें लगा सकते हैं साथ में separately आपको dressing area proper तरीके से दिया गया है mirror वाला देख सकते हैं three shaded में proper drawers के साथ easily हम यहाँ पर अपना make-up का समान कुछ भी अपना material easily हम रख सकते हैं बस यहाँ पर हमारी चेर लगाने रह गई है उसी के साथ-साथ-साथ-वाड्रोप्स up-to-roof हमारी वाड्रोप्स रहेंगी hydraulic वाड्रोप्स रहने वाली हमारी proper drawers के साथ proper hanging system है, drawers है, lock वाले drawers है इसके अंदर तो उसी के साथ-साथ-साथ-साथ-वाड्रोप्स रहेंगी proper ventilation परपस से इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है तो अपने living area से होते वे अब हम चलते हैं हमारे next bedroom के और जो कि हमारा second master bedroom के लाएगा तो यह तो था हमारा first master bedroom उसी के साथ-साथ open में हमारी modeler kitchen common हमारा washroom यह proper हमारा living area आप देख सकते हैं, L corner के sofa के बाद भी कितना अच्छा space है एक lobby प्रोपर बीच में बन रही है second bedroom हमारा इस side रहेगा जो कि हमारा washroom से attached रहने वाला है इसमें भी king size bed के बाद proper size में lower fitting बीच में texture print से बहुत ही शांदार wallpaper लगा के दिया गया है front side पे हमारा LED पैनल रहेगा अगर हम बात करें AC के ducting की तो हमारा split AC का provision रहेगा जो हमारा इस वाली बॉल पे रहने वाला है एक बार हम नजर मारते हैं हमारी fall ceiling पे सब bedroom में living area में डिफरेंट तरीके से design मिलेगी आपको जितनी भी हमारी fall ceilings रहेंगी अगर फिर भी ventilation purpose से कोई दिक्कर आती है तो इस साइड हमारी exhaust के fitting भी आपको दी गई है ठीक है एक बार हम नजर मारते हैं हमारे washroom पे washroom का space इसमें कितना अच्छा है प्रॉपर jaguar fitting है 2 years warranty के साथ up to roof हमारी tiles रहेंगी इस साइड रहेगा हमारा geyser का provision प्रॉपर तरीके से wall hanging हमारा sink रहेगा उसी के साथ बाल hanging हमारी seat रहने वाली है इस साइड भी हमारा mirror रहेगा तो अपनी इस वीडियो को करते हैं हम यहीं end तो यह तो था मेरा 2BHK का fully furnished flat इसमें जैसा है कि मैं आपको अपनी हर वीडियो में बताती हूँ आपको semi furnished और fully furnished दोनों के options रहेंगे दो टाइम दिली जल बोट का पानी है 24 गंटे summer sewer की भी सुविधा रहने वाली है नीचे स्क्रीन पे दीगे वाल नमबर पे call करके आपको और भी extra कोई information चाहिए तो आप ले सकते हैं Aurora Builders and Constructions के नाम से page भी है Facebook पे, Instagram पे और YouTube पे भी चानल है Aurora Builders and Constructions के नाम से Every Friday रात को 8 बजे फुल वीडियो upload होती है बाकी Reels बगेरा के लिए आप Facebook और Insta पे भी हमें स्क्रॉल कर सकते हैं जिन्हों ने अभी दख चैनल को नहीं सस्क्राइब किया प्रीज वो चैनल को सस्क्राइब कीजिए ऐसी अच्छी वीडियोज एबरी फ्राइड़ी दलती है डेली बेसिस पे भी Insta पे फेस्बुक पे भी पोस्ट होती है ज्यादा दानकारी के लिए आप निचे स्क्रीम पे देगे नंबर पे कॉल कीजिए थांक यू